नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel C T T and T T preparation में। और आज के इस वीडियो में मैं कक्षा छः के NCERT बुक के बाकी बचे हुए पेज को एक्सप्लेन करूंगी। पिछले वीडियो में मैंने पेज नंबर वन और टू को एक्सप्लेन किया था। देखते हैं हम लोग कि मानचित्र पर सिंधु तथा इसकी सहायक नदियों का पता लगाने का प्रयास करो। पहले हम लोग मानचित्र पे देखते हैं कि सिंधु तथा उसकी सहायक नदी कहाँ पे है। यहाँ देखिए सिंधु नदी लिखा हुआ है मानचित्र पे और इसके बगल में इसकी सहायक नदियों का नाम यहाँ देखिए लिखा हुआ है, ठीक है। और चलते हैं क्या है आगे उसको देखते हैं कि सहायक नदियाँ, सबसे पहले अब सवाल आता है कि सहायक नदियाँ आखिर होता क्या है। तो सहायक नदियाँ हम उन्हें कहते हैं जो एक बड़ी नदी से जाकर मिल जाती है, ठीक है। और लगभग सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व इन्हीं नदियों के किनारे कुछ आरंभिक नगर फले फूले थे और गंगा व इसकी सहायक नदियों के किनारे तथा समुद्र तटवर्ती इलाकों में नगरों का विकास लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ था, ठीक है। आगे देखते हैं गंगा तथा इसकी सहायक नदी सोन का पता लगाओ। अब मानचित्र पे गंगा और इसकी सहायक नदी सोन को देखते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, यहाँ गंगा नदी है, यहाँ गंगा नदी है और इसकी सहायक नदी सोन है यहाँ पे, ठीक है। गंगा के दक्षिण में इन नदियों के आसपास का क्षेत्र प्राचीन काल में मगध नाम से जाना जाता था और गंगा के दक्षिणी भाग में नदियों के आसपास का जो क्षेत्र था उस क्षेत्र को प्राचीन काल में मगध के नाम से जाना जाता था और इसके शासक जो थे वो बहुत शक्तिशाली थे और उन्होंने एक विशाल राज्य स्थापित किया था और देश के अन्य हिस्सों में भी ऐसे राज्यों की स्थापना की गई थी, ठीक है। और लोगों ने सदैव उपमहाद्वीप के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक की यात्रा की। अब उस समय लोग सद हमेशा उपमहाद्वीप के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक यात्रा करते थे। कभी-कभी हिमालय जैसे ऊंचे पर्वतों, पहाड़ियों, रेगिस्तान, नदियों तथा समुद्र के कारण यात्रा जोखिम भरी होती थी। और कभी-कभी क्या होता था कि हिमालय जैसा ऊंचा पर्वत, पहाड़, रेगिस्तान, इस सब के वजह से नदी के कारण कभी-कभी यात्रा जो होता था सो बहुत जोखिम भरा हुआ होता था। फिर भी ये यात्रा उसके लिए असंभव नहीं था, वे लोग करते थे। अतः कभी लोग काम की तलाश में तो कभी प्राकृतिक आपदाओं के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान जाया करते थे। और उस समय भी लोग जैसे आज भी हम लोग काम की तलाश में एक शहर से दूसरे शहर जाते हैं तो उस समय भी लोग काम की तलाश में तो कभी प्राकृतिक आपदा के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान जाया करते थे। और कभी-कभी सेना सेनाएँ दूसरे क्षेत्रों पर विजय हासिल करने के लिए भी जाती थी। इसके अतिरिक्त व्यापारी कभी काफिले में तो कभी जहाज़ों में अपने साथ मूल्यवान वस्तुएँ लेकर एक स्थान से दूसरे स्थान जाते रहते थे। और कभी-कभी ऐसा होता था कि व्यापारी सब काफिले में तो कभी जहाज़ों में अपने साथ मूल्यवान वस्तु मतलब कीमती वस्तु को लेकर एक स्थान से दूसरे स्थान जाते रहते थे। धार्मिक गुरु लोगों को शिक्षा और सलाह देते हुए एक गांव से दूसरे गांव तक तथा कस्बे से दूसरे कस्बे तक जाया करते थे। उस समय भी धार्मिक गुरु जो होते थे सो लोगों को शिक्षा देने के लिए, सलाह देने के लिए एक गांव से दूसरे गांव तथा एक कस्बे से दूसरे कस्बे तक यात्रा करते कर, थे। कुछ लोग नए और रोचक स्थानों को खोजने की चाह में उत्सुकता बस भी यात्रा किया करते थे। और उस समय कुछ लोग ऐसे भी थे जो रोचक स्थानों को खोजने में भी उत्सुकता से कि एक जगह से दूसरे जगह की यात्रा किया करते थे। इन सभी यात्राओं से लोगों को एक दूसरे के विचारों को जानने का अवसर मिलता था और इस तरह से एक जगह से दूसरी जगह जाने पे वहाँ दूसरे लोगों से मिलते थे, तो वैसे में एक दूसरे के विचारों को जानने का भी इन लोगों को मौका मिलता था। ठीक है, आगे है, आज लोग यात्राएं क्यों करते हैं? तो एक बार फिर से मानचित्र एक को देखो। पहाड़ियाँ, पर्वत और समुद्र इस उपमहाद्वीप की एक प्राकृतिक सीमा का निर्माण करते हैं। देखते हैं हम लोग मानचित्र पे जाते हैं, देखते हैं। यहाँ देखिए, पहाड़ियाँ, पर्वत और समुद्र इस उपमहाद्वीप की प्राकृतिक सीमा का निर्माण करते हैं। हालांकि लोगों के लिए इस सीमाओं को पार करना आसान नहीं था। जिन्होंने ऐसा चाहा वे ऐसा कर सके, वे पर्वतों की ऊंचाई को छू सके तथा गहरे समुद्रों को भी पार कर सके। थोड़ा मुश्किल भरा हुआ था इन सीमाओं को पार करना, लेकिन जिन्होंने चाहा वे ऐसा कर पाए, वे पर्वत की ऊंचाई को भी छू सके और गहरे समुद्र को भी पार कर सके। उपमहाद्वीप के बाहर से भी कुछ लोग यहाँ आए और यहीं आकर बस गए, और कुछ लोग उपमहाद्वीप के बाहर से भी आए और यहाँ आकर बस गए। लोगों की इस आवागमन ने हमारी संस्कृति परंपराओं को समृद्ध किया। कई सौ वर्षों से लोग पत्थर को तराशने, संगीत रचने और यहाँ तक कि भोजन बनाने के नए तरीकों के बारे में एक दूसरे के विचारों को अपनाते रहे। और जो लोग आए, एक कई सौ वर्षों से लोगों को पत्थर को तराशने में, संगीत को रचने में और यहाँ तक कि भोजन बनाने के नए तरीकों के बारे में भी एक दूसरे के विचारों को अपनाते रहे। पिछले पेज पे हम लोग देख लेते हैं। यहाँ देखिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम के लिए, सी टी टी एग्जाम हो या कोई भी टी ई टी एग्जाम हो, उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इसको पढ़ते जाना चाहिए।
क्या है? दक्षिण एशिया, आधुनिक भारत, पाकिस्तान, दक्षिण एशिया में जिसमें आधुनिक भारत आते हैं, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान और श्रीलंका और अफगानिस्तान, ईरान, चीन तथा म्यांमार आदि पड़ोसी देशों को दर्शाता है। दक्षिण एशिया एक महाद्वीप से छोटा है, ठीक है। दक्षिण एशिया जो है, जो एक महाद्वीप से छोटा छोटा है, लेकिन विशालता तथा बाकी एशिया के समुद्रों, पहाड़ियों तथा पर्वतों से बटे होने के कारण इसे प्रायः उपमहाद्वीप कहा जाता है। तो क्या था कि ये दक्षिण एशिया एक महाद्वीप से छोटा है, लेकिन किस कारण से इसको उपमहाद्वीप कहा जाता है? क्योंकि विशालता तथा बाकी एशिया के समुद्र है, पहाड़ियाँ हैं तथा पर्वत से बटे होने के कारण इसे प्रायः उपमहाद्वीप कहा जाता है, ठीक है। आगे है देश के नाम। हमारे देश के लिए हम प्रायः इंडिया तथा भारत जैसे नामों का प्रयोग करते हैं। इंडिया शब्द इंडस से निकला है, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हमारे देश के लिए प्रायः हम लोग इंडिया तथा भारत जैसे नामों का प्रयोग करते हैं। और इंडिया शब्द जो है, यहाँ देखिए इंडिया शब्द जो है, जो इंडस से निकला है, जिन्हें सिंधु कहा जाता है। इसमें एटलस में ईरान और यूनान का पता लगा। एटलस में बोल रहा है कि ईरान और यूनान का पता लगाने के लिए लगभग 2500 वर्ष पूर्व उत्तर पश्चिम की ओर से आने वाले ईरानियों और यूनानियों ने सिंधु को हिंदोस अथवा इंदोस और इस नदी के पूर्व में स्थित भूमि प्रदेश को इंडिया कहा। और लगभग 2500 वर्ष पूर्व उत्तर पश्चिम की ओर से आने वाले ईरानियों ने, ईरानी थे और यूनानी थे, इन्होंने सिंधु को हिंदोस अथवा इंदोस और इस नदी के पूर्व में स्थित भूमि प्रदेश को इंडिया कहा, ठीक है। भरत नाम का प्रयोग उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों के एक समूह के लिए किया जाता था। इस समूह का उल्लेख संस्कृत के आरंभिक कृति ऋग्वेद में भी मिलती है। बाद में इसका प्रयोग देश के लिए होने लगा। और भरत नाम जो है सो उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों का एक समूह था। इस समूह का उल्लेख हम लोग संस्कृत के कृति जो है ऋग्वेद उसमें पढ़ते हैं अगर तो हमको मिलता है और बाद में इसी का प्रयोग देश के लिए होने लगा, ठीक है। अतीत के बारे में कैसे जाने? अब एक सवाल आता है कि अतीत के बारे में कैसे जाने, तो अतीत की जानकारी हम कई तरह से प्राप्त कर सकते हैं। इनमें से एक तरीका अतीत में लिखी गई पुस्तकों को ढूंढना और पढ़ना है। तो अतीत के बारे में हम बहुत कुछ से जान सकते हैं, लेकिन इसमें सबसे अच्छा तरीका है एक जो अतीत में लिखी गई पुस्तकों को ढूंढना और पढ़ना। ये पुस्तक हाथ से लिखी होने के कारण पांडुलिपि कही जाती थी और ये पुस्तक जो होती थी ये हाथ से लिखी गई होती थी। आज का पुस्तक जैसे होता है, हम लोग मशीन से प्रिंट करते हैं, उस तरह का नहीं होता था। उस समय की पुस्तकें हाथ से लिखी गई होती थी और हाथ से लिखे होने के कारण ही इसको पांडुलिपि कहा जाता है। अंग्रेजी में पांडुलिपि के लिए प्रयुक्त होने वाला मैन्यूस्क्रिप्ट शब्द लैटिन शब्द मेनू, जिसका अर्थ है हाथ, हाथ है, से निकलता है। अंग्रेजी में, में इसका पांडुलिपि को अंग्रेजी में मैन्यूस्क्रिप्ट कहा जाता है, जो लैटिन शब्द मेनू से निकला है, जिसका अर्थ है हाथ है से निकला है। ये पांडुलिपियां प्रायः तारपत्रों अथवा हिमालय क्षेत्र के उगने वाली भुर्ज नामक पेड़ की छाल से विशेष तरीके से तैयार भोजपत्र पर लिखी मिलती है। और ये पांडुलिपियां जो होती थी, जो हाथ से लिखी जाती थी, ये प्रायः क्या होता था, तारपत्र पे लिखा जाता था, और नहीं तो हिमालय क्षेत्र के भुर्ज नामक पेड़ की छाल, वहाँ पे हिमालय क्षेत्र में उगता था भुर्ज नामक पेड़, उसकी छाल पर विशेष तरीके से तैयार भोजपत्र पर लिखा जाता था। ठीक है, यहाँ देखिए तार पात्र से बनी पांडुलिपियों का एक पृष्ठ, यहाँ देखिए, यहाँ पृष्ठ है, यहाँ ये तार पत्र पे लिखा गया है, जो हाथ से लिखा हुआ है, ये भी पांडुलिपि है। ठीक है, यहाँ भी देखिए, यहाँ इसके बारे में दिया गया है, पांडुलिपि के बारे में देखिए क्या दिया हुआ है, तार पत्रों से बनी पांडुलिपि का एक पृष्ठ नीचे हम दिखाए हैं। यह पांडुलिपि लगभग एक हज़ार वर्ष पहले लिखी गई थी और नीचे जो पांडुलिपि है यहाँ ये लगभग एक हज़ार वर्ष पहले लिखी गई थी। और किताब बनाने के लिए तार के पत्तों को काटकर उसके अलग-अलग हिस्सों को एक साथ बांध दिया जाता था। और भूर्ज पेड़ की छाल से बने ऐसे ही एक पांडुलिपि को तुम यहाँ देख सकते हो और वही पांडुलिपि नीचे है। बाकी बचे हुए पेज को मैं आगे के वीडियो में एक्सप्लेन करूँगी। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।